ये राम कौन है इनसे हमारा क्या संबंध है इत्यादी प्रश्ण मनुष्य के मस्तिष्क में आते हैं तो पहले राम शब्दकार्थ समझे रमंते योगिनों नंते सत्यानंदे चिदात्मनी इतिराम पदेनासो परब्रह्मा भिधियते राम तापनियों पनिशत बेद में राम शब्द का अर्थ लिखा हुआ है अर्थात जो सत्चित आनंद पूर्णतम पुरुषोत्तम ब्रह्म है उसी को राम कहते हैं सर्वद्ष्टा सर्वनियंता सर्वसाक्षी सर्वसुरित सर्वेश्वर सर्वशक्तिमान आत्मा राम पूर्णकाम परमनिशकाम योगींद्र मुनींद्र परमहंसों से भी आराध्य जो एक अध्वतिय सुप्रीम पावर है उसको राम कहते हैं फिर दूसरी ब्याख्य करता है शास्त्र राशब्दो विश्व बचनो मस्चापी श्वर बाचका विश्वानामी श्वरो योही तेनराम प्रकीर्तिता रामा ने बिश्व जगत और मामा ने ईश्वर संचालक शासक गवर्नर अर्थात बिश्व का जो अध्यक्ष हो और राम कहलाता बेद में ब्रह्म की परिभाशा बताई है यतो आइमानि भुगताने जायंते येन जाताने जीवंति यत प्रियंति अभिसंबिशंति तत ब्रह्म अभिजिग्या सस्व तैत्तरियो पनिशक तीसरी बल्ली का पहला अनुबाग अर्थात जिससे संसार उत्पन्न हो जिससे स संसार की रक्षा हो जिसमें संसार का लय हो उसका नाम ब्रह्म और वही राम है फिर बेदने और परिभाशा की राम की रामत्क्वं परमात्मासी सच्चिदानंद बिग्रह मुक्तिको पनिशत्त ए राम तुम ब्रह्म हो ब्रह्म शब्दकार्थ होता है अर्थात जिससे बड़ा कोई नहों है उसका नाम ब्रह्म में कि जो स्वयं अनंत अन्लिमिटेड लिमिट का हो और दूसरे को भी अनंत मात्रा का बना दे उसका नाम ब्रह्म और वही है राम पिर बेद कहता है राम ब्रह्म है जिसको बेदों ने बार-बार ब्रह्म शब्द से पुकारा है वे ही राम है तुम ब्रह्म परमम्साक्षात अध्यात्म रामाएंड राम तुम ब्रह्म हो स्वयम ब्रह्म बता रहा है राम कौन है करता सरबस्थ्य लोकस्य बालमीक रामाएंड स्वमस्त ब्रह्माण्ड का बनाने वाला प्रकट करने वाला ब्रह्म वेई राम है तुम बिष्णुर जानकी लक्ष्मी यह जो बिष्णु है जिनका बहुत पर्णन आता है संसार के पालन करने वाले यह राम कुम हो और जो लक्ष्मी है उनकी श्रीमती रमा वो स्नीता जी है तुम लोग अवतार लेके आये हो ब्रह्मा कह रहा है भवान नारायनो देवस्त आप नारायन है रामो नारायन साक्षात अध्यात्मरामैन राम एव परंब्रह्म राम रहस्यों पनिशत् और जो लोगों के मस्तिष्क में एक बीमारी है बोले भाले लोगों के के राम और हैं स्रीकृष्ण और हैं उनके लिए अध्यात्मरामायन का प्रमान देखिए राम कौन है अध्यात्मरामैन कहती है माया तीतम माधव माध्यम जगदाद्यम ये माया से अतीत माया के अध्यक्ष और माधव और जगत के आद में जो थे वे राम है तो क्यों जी माधव माधव तो स्रीकृष्ण का नाम है ये माधव क्यों कहा अध्यात्मरामैन में इसलिए कहा कि राम कृष्ण में भेद नहीं है राम का नाम भी स्रीकृष्ण का है स्रीकृष्ण का नाम भी राम का है फिर दूसरा सुनिए बंदे रामम मरकत बरणम मतुरेशं हम राम की बंदना करते हैं जो मतुरा के ईश हैं मतुरा के ईश तो स्री कृष्ण हैं वहां कहां राम पहुंच गए अजी और राम कृष्ण एक ही हैं बंदित ब्रिंदा रक ब्रंदम ब्रिंदा रैने बंदित ब्रिंदा रक ब्रंदे ब्रिंदा रैने ब्रिंदा बंद भी पहुंच गए राम ब्रिंदा रैने बंदित ब्रिंदा रक ब्रिंदम हमारे देश में ऐसी बीमारी है मैं आयोध्या में बहुत साल पहले गया एक सम्मेलन में तो वहाँ एक ब्रिंदा बनके महात्मा आये थे वह अपना राधे-राधे किर्थम कराए तो वहां के हजारों बाबा बोले ही नहीं क्या बुद्धी है और ये उनकी अध्यात्मरामाण कह रही है ऐसा तो रामकृष्ण में किसी में कोई भेद नहीं नाम में न रूप में ना गुन में न लीला में न शक्ती में किसी में कोई भेद नहीं तो राम कौन है ब्रह्म है सुप्रीम पावर जिससे परे और कुछ नहों वे राम ब्रह्म है ठीक तो उनको जानना है कैसे जानेंगे बेद कहता तमेव बिधित्वाति मिरित्युमेति नान्य पंथा बिध्यते जनाय श्वेताष्ट रोपनिशत छट्वे अध्याय का पंद्रहवा मंत्र उस ब्रह्म को उस राम को जान कर ही कोई माया से उत्तीर्ण हो सकता है अर्थात आत्यंतिक दुख निब्रित्ती हो सकती है हम लोग क्या चाहते हैं आत्यंतिक दुख निब्रित्ती और अनंत मात्रा का अनंत काल के लिए आनंद ये दो एम हैं हमारे भूले भाले लोग तीतने कह देते हैं हमारा दुख चला जाए दैहिक दैविक भावतिक चौराशी लाख काई जो चक्कर है हमारा इसमाप हो जाए उसको मोक्ष कहते हैं लेकिन ये अलपग्यता है मोक्ष नहीं मांगना है खबरदार सावधान भगवत प्रेम मांगना है मोक्ष बहुत निंदनी ये बस्तू है इसको तो हमारे यहां शास्त्रों में चुड़यल कहा है भुक्ति मुक्ति श्प्रिहाजावत पिशाची पिशाची हृदि भर्तते तावद भक्ति सुख अस्यात्र कथम अभ्युदयो भवेत ज़त तक भुक्ति माने ब्रह्मलोक तक के सुख प्लस भुक्ति ये दो भी का प्राकट नहीं होगा एक पैर भुक्ति के उपर रखो एक पैर मुक्ति के उपर रखो तब प्रेमानंद की कामना करो यह मानव देह जो आपको मिला है इसकी इंपॉर्टेंस हम लोग नहीं रियलाइज करते का क्या महत्प है बिदेह ने कहा नव जोगी स्वरों से दुरुलभो मानुशो देहो देहिनाम छण भंगुरा तत्रापि दुरुलभ मन्ने बैकुंठा प्रिय दर्शनम ग्यारावे असकंद के दूसरे अध्याय का वंतिस्वांश लोग अनन्त जन्मों के पुन्य उद्य होने पर मानुदेह मिलता है और फिर अगर कोई महापुरुष मिल जाए मानुदेह में तो बस इसके आगे और कोई भगवत कृपा नहीं होती कोई सवभाग्य इसके आगे नहीं है आदि जगत गुरु शंकराचार्दी ने भी कहा दुरुलभं त्रयमे वैतत दैवान उग्रहकारकं मनुष्यत्वं मुमुक्षुत्वं महापुरुष संश्रव मानो देह भी मिल जाए और कोई वास्तविक संत मिल जाए वास्तविक माने शोत्रिय ब्रह्मनिस्ट छोरिटिकल मैन भी हो शास्त्रवेद का ज्ञान करा सके और प्रैक्टिकल मैन भी हो भगवत दर्शन कर चुका हो ऐसे कान फूबने वालों से काम नहीं चल लगा है तो बहुत बड़ा धोका चलना है मारे देश में मुंडको पनिशत में कहा गया परीक्चलोकान कर्मचतान ब्रह्मनो निर्वेद मायान आस्त्यक्रताक्रतेन तद्विज्यानार्थम सा गुरुमेवा भिगच्चेत समित पानिशोत्रियम ब्रह्मनिस्टम पहले मुंडक के दूसरे खंड का बारहमा मंत्र आए मनुष्यो अपने आप शाश्त्र बेद न पढ़ना खत्रे में पढ़ जाओगे क्यों हमारे यहाँ छे दर्शन छे तरे की बात करते हैं चार बेद चार तरे की बात करते हैं अठारा पुराण में जाब अलग अलग बातें लिखी हैं अगर हजार बर्ष की उमर भी तुमारी हो जाए और पढ़ो समझो तो पागल हो जाओगे तत्पक ज्यान नहीं होगा तुरसी दाश्ची ने लिखा है शुरूती पुराण बहु कह उपाई छूटे ना अधिक अधिक अरुजाई और उलज्याओगे एक बाबाजी आए बोल गए बाणाश्रम धर्म का पालन करो दूसरे बाबाजी आए बोल गए अहम ब्रह्मास में तत्पमस का जब करो तीसरे बाबाजी आए उन्होंने का अपने को अधम पतित मानो अब विचारा साधारन जीव जो शाष्ट्रवेद का नाम नहीं जानता उसका क्या हाल होगा है सब सुन करके इसलिए बेद कह रहा है कि शोत्रियम ब्रह्मनिष्ठम महापुरुष के पास जाओ उससे समझो राम कौन है उनसे हमारा क्या संबंद है वे कैसे मिलेंगे वो संखेप में समझा देगा आपको और पुस्तकों को पढ़ करके आप कभी नहीं समझ सकते बेदा ब्रह्मात्व विशया श्त्रिकांड विशया अमी भागवत कहती है बेद में तीन कांड है लेकिन ओ ऐसे ब्रह्म अग्येज है ऐसे बेद भी अग्येज है कोई ने उसकार समझ सकता पढ़ कर कोई थाह नहीं है बेद की अरे बेद को छोड़ो अग्दम नीचे आजाओ रामायन आप लोग सोचते होंगे रामायन तो हम समझ लेते हैं भोखा है आपको अच्छा एक छोटी सी बात बताते हैं आपको हम रामायन की समझिए बिनुहरी कृपा मिले ही नहीं संता बिना भगवान की कृपा के संत नहीं मिलते ऐसा कहा जब द्रवई दीन दयाल राघव साधु संगति पाईये जब भगवान कृपा करते हैं तब संत मिलता है हुआ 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 है लेकिन फिर लिखते हैं बड़े भाग्य है लो कि संत बड़े भाग्य से मिलता है पुल्ण पुंज बिनु मिला ही न संता सत संगति संस्रिति कर अंता बड़े पुंज से मिलता है संत और भगवान के कृपा से मिलता है संत इन दोनों में क्या सही है दोनों लिखा है अरे मानों देखो देखो बड़े भाग्य मानुष तनुपावा सुरदुर लभ सद ग्रंथन गावा बड़े भाग्य से मिलता है मनुष्य का शरीर कभी भगवान कृपा करके मानों देख देते हैं क्यों जी अगर भगवान देते हैं तो उनका इहसान हम मानेंगे फिर आप यह क्यों कहते हैं अपने कमाई का फल है अपने पुन्य है अगर अपने पुन्य है तो भगवान को हम क्यों थैंक्यू कहें एक बात बताओ क्या सही है दोनों में हाँ दोनों लिखा है हम पढ़ते तो है रामैन तो फिर क्या समझोगे तुम इसलिए रामैन में कहा जे श्रद्धा संबल रहित नहीं संतन को साथ तिन कह मानस अगम आती जिनहिन प्रियर गुनात तेन शर्द्ध रामैन समझने के लिए क्या श्रद्धा माने पूर्ण विश्वास यहीं नहीं है डाउट रहता है हमारी खोपड़ी में और अगर यह हो भी जाए तो संतन को साथ महापुरुष का संग होना चाहिए जहां समझ में ना आवे पूछ लो अपनी माईक बुद्धी से अर्थ न लगाओ हमारा अनुभव तो जाब मिटीरियल है हम क्या समझेंगे इस्प्रिचुल जगत की बाते और फिर रहुनात जी कामी हिनारी प्यारी जिम प्यारे लगें यह तीन शर्द हो तो रामैन समझ में आएगी आप पर सकते अन्य था नहीं और गीता के लिए तो और कडानियम है इदन ते ना तपस्काय ना भक्ताय कदाचन नचाशुश्रूशवे बाच्यम नचमाम जो भ्यसुयति शंकराचार्जी ने इस असलोग का भास्ट लिखा जो तपस्वी ना हो पूर्ण बिरक्त उसको गीता ना सुनाना जो भक्त ना हो श्रिकृष्ण का उसको गीता ना सुनाना उना पढ़े गीता और जो उन जिग्या सुना हो उसको न सुनाना और जो श्रिकृष्ण को भगवान न मानता हो उसको भी न सुनाना वरना वो कहेगा क्यों जी तुम्हारे श्रिकृष्ण ने गीता में बड़ी तारीफ लिखी है अपनी मैं भगवान हो पूरा आध्याय का ऐसा तो नहीं होता कोई बड़ा आदमी तो कहता है मैं बहुत ही नाचीज हूँ आकिंचन हूँ चूटे फूटे सब्दों में बोलने जा रहा हूँ अड़े दीनता के शब्द बोलने चाहिए भगवान तो ऐसा कैसा भगवान अपने आपको भगवान कह रहा तो कोई भी ग्रंथ भागवत को ले लीजिए आज कल साथ दिन की भागवत होती है बैकुंठी जाने के लिए बड़े भोले लोग है वो पंडिजी भागवत कह रहे हैं संस्कृत में है 18000 श्लोग पंडिजी भी नहीं जानते उसका आर्थ 18000 का खाली योश लोग पढ़ता जानते हैं और जो सुनेने वाला है वो तो अपना उंगाता रहता है अज यो समझ में ना आएगा तो विचारा क कितने गंटे पैठ है क्या करें और उसने इसी प्रकार साथ दिन कर लिया और उन्हें का बस्ठीक है हम गो लोग पहुंच जाएंगे और जब कि भागवत कहती है तच्छेणवन बिपठन बिचारण परो भक्त्याबि मुच्चे नरा भागवत को पढ़ो या सुनो फिर ब अंभीर विचार करो उसका स्टेंस समझो फिर भक्त्या भक्ति करो तब मुक्ति होगी अरे जिसकी मुक्ति आप लोग सुनते हैं परिक्षित की वो तो भगवान को की प्राप्ति गर्भ में ही कर चुका था गर्भ में उसने भगवान का दर्शन किया और जब पैदा हुआ बाहर आया तो देख रहा था कि वो जो भगवान हमको दीखे थे गर्भ में वो किधर रहें ये परीक्षण कर रहा था इसलिए उसका नाम परीक्षित पड़ गया भागवत सुनाने वाले शुकदेव मायातीत परमहंस सुनने वाला भी मायातीत तो साथ दिन क्या उनको तो साथ मिनट की भी जरूरत नहीं है भगवत प्राप्ति करने में लेकिन माया बद्ध को तो भक्ति करनी पड़ेगी अक्षरों को पढ़ने से कुछ नहीं होगा तो बेद को भी हम नहीं समझ तकते, शास्त्र को भी नहीं समझ तकते, पुराण को भी किसी महापुरुष के ग्रंत को समझने के लिए उसी महापुरुष के समान बुद्धी होनी चाहिए तक समझ में आएगा, जिस स्टेज का वो व्यक्ति किताब लिख रहा है, उसी स्टेज का ओप समझने वाला भी होना चाहिए, या तो वो समझावे, अब आज कल हमारे देश में क्या हो रहा है, एक रामैन की चौपाई का सत्रा अर्थ, बाइस अर्थ, एक सव अर्थ, ये क्य हो रहा है वे, ये भी हो सकता है, अर्थ, ये भी हो सकता है, इस चौपाई का अर्थ, ये भी, और सुनने वाले बड़े विभो रहे हैं, क्यों जि तुमने इस चौपाई का क्या अर्थ समझा, उन्होंने का ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, तो डिसीजन क्या है तुमा है यह हमारे जमाग में तो confusion भर दिया पंडिक जी ने हम क्या decision लें तो राम तत्व को जानने के लिए शोत्रिय ब्रह्मनिष्ठ महापुरुष्च चाहिए गीता में अस्पष्ट लिखा है तद्विध्धि प्रणि पाते न परिप्रश्णे न से वया उपदेग छंतिते ज्ञानम ज्ञानिनस तत्व दर्शिन चौथे अध्यायका चौथिस्वांश लोग भागवत ने भी लिखा है तस्मात गुरुम प्रपद्देतो जिग्याशु श्रेज उत्तमम शाब्दे परेच निश्नातम ब्रह्मन्डु पशमाश्ट्रयम ग्यार्मे असकंद के तिसरे अध्यायका एक्कैस माश लोग और आमैन भी कहती है गुरु बिनुभावनिधी तरही न कोई जो बिरन्चि शंकर सम होई आदि जगत गुरु ब्रह्मा भी हो तो भी बिना गुरु के न शाष्त्रों बेदों का आर्थ समझ में आएगा न साधना समझ में आएगी न आत्यंत गुदुख निवृत्ति होगी पंचकलेश पंचकोश कोई भी दोश नहीं जाएगा और भगवत प्राप्ति तो बहुत दूर की बात ठेक तो राम कौन है अब हमने जो अपने गुरु से समझा है वह आप लोगों को बताने जा रहे है राम कौन है तो सबसे पहले तो आप यह समझिए कि राम को अपनी बुद्धी से जानने की शेष्टा कभी न करना क्यों यतो बाचो निवर्तन ते अप्राप्यमन सासा बेद कह रहा है वो बुद्धी से परे है दूसरे खंड का चवथा मंत्र है भगवान बुद्धी से परे है तुम बुद्धी से जानना चाहते हो न हाँ तुम्हारी बुद्धी मिटीरियल है माईक है प्राकृत है और भगवान दिव्व्य है इसी एक पॉइंट से कट गया देखिए बेद में बड़ा सुन्दर निरूपन है पहले अध्याय के दूसरी बल्ली का दसवा मंत्र है और ग्यारहमा मंत्र है क्या मतलब इसका इंद्रियों से परे इंद्रियों के बिशय उससे परे मन उससे परे बुद्धी उससे परे आत्मा उससे परे माया उससे परे ब्रह्म तो जब आत्मा को यह अपनी बुद्धी नहीं जान सकती तो परमात्मा को क्या जाने की असंभो यही बात बिलकुल इसी तरह की गीता में बता दिया वगवान में इंद्रियान पराण्याहुर इंद्रिये ब्यपरमना मन सस्तु परा बुद्धिर बुद्धे परतस्तु सा इंद्रियों से परे मन मन से परे बुद्धी बुद्धी से परे वह और भागवत में देख लिजिए नाहम नजूयम यदृताम गतिम बिदुर नभाम देवक्कि मुतापरे सुराह तनमायया मोहित बुद्धयस्पिदं भिनिर्मितं चात्मसमं प्रचक्ष्महे दूसरे असकंद के छठवे अध्याय का छठिस्वाश लोग ब्रह्मा कह रहा है मैं भगवान को राम को मैं नहीं जानता और मैं यह भी जानता हूं कि शंकर जी भी नहीं जानते इंद्र भी नहीं जानता ब्रहस्पती भी कोई नहीं जानता क्योंकि सब की बुद्धी माया की बनी हुई है और वो बुद्धी से परे है जैसे किसी गहरे समुद्र को नापने के लिए कोई एक फुट का पैमाना ले जाए और डुबो दे और बाहरा कर कहे समुद्र की गहराई एक फुट लोग मान लेगे दूसरा वेक दी गया उसके पास दो फुट का पैमाना था उसने भी डाल दिया उसने कहा ओ गधा है जो कहता है एक फुट है दो फुट गहरा है तीसरा गया उसके पास दस पुट का पैमाना था उसने कहा है दोनों गधे हैं, दस फुट गहरा है, जितना गहरा समुद्र है, उतना बड़ा पैमाना है ही नहीं किसी का, अपनी अपने पैमाना को बता रहा है हो, जितनी लिमिट के उसकी बुद्धी है, उतने उसका नुरूपन हो गया ब्रह्म का, अरे रामायन से समझे, बड़ा आसान जो है, रामस्वरूप तुम्हार, बचन अगोचर बुद्धी पर, अबिगत अलख अपार, नेति नेति नित निगम बद, अरे जी जो बड़े-बड़े बुद्ध माने ब्रह्मादिक, नथिम से संसार बना दिया, ओ भी नहीं जान सकते, ना, ना, कोई नहीं, ना, जग पेखन सब, देखन हारे, बिधिहरी शंभू, ए तीनो परस्नल्टी, नचावन हारे, तेवू नजान ही, मरम तुम्हारा, और तुम्ही को जानन हारा, अंतिम्मथार्टी, ब्रह्मा, विष्णु, शंकर, ये भी नहीं जान सकते, और कोई जानने वाला है, और तो सब, उनसे बहुत नीचे है, क्यों नहीं जान सकते, मैंने बताया ना, क्यों गोचर, जहां लगि मन जाई, सो सब माया जान हुँ भाई, जहां तक बुद्धी जा सकती है, वो सब माया, अगर बुद्धी भगवान को जान ले, ध्यान दो, अगर किसी की बुद्धी भगवान को जान ले, तो सुप्रीम पावर बुद्धी कहलाएगी, भगवान नहीं, यन मनसान मनसे ये तरे नाहुर मनोमतम तदेव ब्रह्मत्वं बिध्धी नेदम यदेदु मुपासते, यचक्छुषान पष्चति जेन चक्छू गवम्सि पष्चति तदेव ब्रह्मत्वं बिध्धी नेदम यदेदु मुपासते, यत प्राणे न न प्राणीति जेन प प्रण प्रणियते देव ब्रह्मत्वं विध्धि बेद बार-बार कह रहा है कि इंद्रिय मनबुधि का प्रकाशक है राम तो प्रकाशक से प्रकाशित बस्तू अपने प्रकाशक की प्रकाशिका नहीं हो सकती Unnatural! इसलिए भगवान को कोई नहीं जान सकता. इसलिए भगवान को जानने का प्रयत्मना करो, यह जानलो! कोई पूछे, यह क्रिपालू ने क्या बताया भगवान के बारे में? तो यह बताया उन्होंने कि भगवान को जानने का लेबर न करना! उसके जानने का जो उपाए है वो करना अपनी बुद्धी से जानने की चेश्टा न करो अनावश्चक कोई लाव नहीं होगा और नुकसान हो जाएगा देखो राम आवतारप कोई ले लो राम ने जो जो लीलाएं की उसको देखा लोगों ने हम लोगों नहीं देखा हम लोग भी थे उस समय हमसे भगवान सीनियर नहीं भगवान भी अनादी हम भी अनादी माया भी अनादि ये तीनों अनादि हैं बेद कह रहा है ग्याग्योद्वा वजा वीशनीशा वजा हेका भोग्त्रभोग्यार्थ जुकता अनंतश्चात्मा विश्वरूपोह्यकर्ता त्रयम जदा बिंदते ब्रह्ममेतत स्वेताष्चतरोपनिशत राम जा रहे हैं स्थीता को खोजते हुए हम लोगों ने देखा क्या कर रहे हैं अपनी स्रीमत्य को खोज रहे हैं अच्छा ऐसे कैसे खोजना होता है बहला रे ब्रिक्षा परवतस्थागिर गहनलता बायुना बीज्यमाना रामोहंब्या गुलात्मा जशरततनया श्टोक शुक्रेन दगधा बिंबोष्थी चारुनेत्री सुविपुल जगना बधना गेंद्रकांची हा सीता केन नीता ममहरदय गता को भवान केन द्रिष्टा राम रोते हुए देखिए राम की परिभाशा है ब्रह्म माने आनंद मैं सदा रो रहे हैं पहला तो यही आर्चन क्यों जी यह ब्रह्म है यह रो रहे हैं ब्रह्म कहीं रोता है क्या आप मदा करते हैं और रोते हुए क्या कर रहे हैं ए ब्रिक्छो पेड़ों से पूछ रहे हैं तुम्हारे नीचे से हमारी सीता गई है क्या भला पेड़ बोलेगा यह भी होश नहीं है राम को आईसी पोजीशन में हमने जब देखा तो हम लोगों ने क्या कहा होगा लैला मजनू का रिकर्ड तोड़ दिया अरे भगवान है अरे क्या भगवास करते हो भगवान तो सर्बग्यो सर्बद्रष्टा सर्बनियंता सर्बसाक्षी सर्बेश्वर ऐसा होता है आईसा तोड़े होता है कि वो पेड़ से बात कर острब देखर प्रांत के प्रतेख ग्राम के प्रतेख पोखरे में रहने वाले करोणों जीवों के अनन्त जन्मों के प्रतेख चण के प्रतेख संकल्प को नोट करता है एक भगवान तो अपनी स्रीमती का हाल नहीं जानता जो पेडों से पूछ रहा है और आश्चर जो देखो राम कह रहे हैं लक्षमन से को हम ब्रूही सके क्यों जी मैं कौन हूँ लक्षमन को भी नहीं पहचानते अपने को भी नहीं पहचानते तो कहते हैं क्यों जी मैं कौन हूँ लक्षमन कहते हैं आर्जा आप आर्ज हैं आर्जा सको कौन सा आर्ज कह रागव हो आप रागव हैं अच्छा महराम हूँ के यू यम तुम कौन हो नाराज दासो स्मिते लक्षमन आपका दास लक्षमन हूँ अच्छा अच्छा आप समझा मैं राम हूं तुम लख्ष लेकिन हम दोनों यहां जंगल में क्या कर रहे हैं कांतारे की मिहास महे जंगल में क्या कर रहे हैं महराज देव्यागतिर म्रिग्यते देवी जी को ढूण रहे हैं देवी का देवी कौन देवी रहे जनकाधि राज तनया माता जानकी को ओ हा जानकी फेवश हो गए अब आप लोग सोचिए कि इस हालत में हमने जब देखा होगा राम को क्या नहीं सोचा होगा और अपने को सोचा होगा कि है भाई दुनिया में किसी की भी इस्तिरिक हो जाए पुलिस में रिपोर्ट करो और आदनी भेजो रेडियो से एनाउंस कराओ ये करो वो करो ये क्या भखवास है तो हम राम को कैसे समझेंगे सुगम अगम नाना चरित सुनि मुनि मन भ्रम हो अरे पार्वति सरीखी ब्रह्मांड नाएक गवर्नर की बीबी शंकर जी के साथ जा रही थी तो शंकर जी ने राम को पणाम किया अर्वतिन का ये भी किछे को प्रणाम करते हैं और ऐसे आजमी को जो अपनी इश्त्री के लिए पागल हो रहा है शंकर जगत बंद्य जगदीशा सुर नर मुनि सबनावत शीशा सो निर्पत नयकीन परनामा कही सच्चिदानंद परधामा सच्चिदानंद भगवान को नमस्कार है ये सच्चिदानंद है अरे इनका जी अब इतना बुरा हाल है श्रीमती खोने पर ये सच्चिदानंद है हमारे पती का भी दमाग खराब हुआ शंकर जी मुस्कराने लेगे ठीक है हमारा खराब है कि तुम्हारा मालूम हो जाएगा तो गई पारबती परीक्षा लेने वाह इस्टूडेंट टीचर की परीक्षा लेने जा रहा है पावर हाउस तो राम है उनसे पावर पाया पारबती ने अब उन्हीं की परीक्षा लेने गई तीता का सुरूप बना लिया मेकप नहीं साक्षा तुही रूप लक्षमन को चक्कर आ गया लच्षिमन दीख उमाकृत बेखा भये चकित भ्राम हिदा है विशेखा वो भी नहीं जान सके लक्षमन भी कि ये सीता है कि ये और कोई है और आम ने देखा और जान लिया और बड़े बिनोद में रोना ओना बंद हो गया माता जी अकेली कैसे बैठी हो पिता जी कहां गए अप्तारबती को काटो खून नहीं वो परिक्षा लेने गई थी और शंकर जी मुस्करा रहे हैं और लो और लो परिक्षा तो राम हो या कृष्ण हो या कोई पर्सनेलिटी ऐसी हो जो बुद्धी से परे हो और वो माई कार्ज करें जिसको हम लोग करते हैं तो हम कैसे उसको मानेंगे कि माया से परे है या माया दीश है नहीं समस्तकते हम लोग इसे लिए शास्त्र बेद कह रहे हैं कि उसको कोई नहीं समस्तकता गीता बेदाहम समतीतानी बरतमानानी चार्जुन भविश्यानी चभूतानी माम्तु बेदनकस्चन अर्जुन मैं सब कुछ जानता हूं मुझको कोई नहीं जानता कस्चन कोई नहीं जानता बेद कहता है अपाणि पादो जबनो ग्रहीता पस्ट्यत्य चक्छो श्रिनोत्य करना सबेत्ति बेध्यम नचता स्यास्ति बेत्ता तमाहु रग्रम पुरुखं महांतं श्वेताष्यत रोपनिशत तीसरे अध्यायका उन्निस्वा मंत्रु भगवान के हाथ नहीं है पकड़ते हैं पैर नहीं है दोड़ते हैं आख नहीं है देखते हैं कान नहीं है सुनते हैं नासिका नहीं है सुंगते हैं पचा नहीं है एसपर्स करते हैं मन नहीं है सोचते हैं गुद्धी नहीं है डिसीजन लेते हैं बिनु पग चलै सुनै बिनु काना कर बिनु कर्म करै बिधिनाना आनन रहित सकलरस भोगी अबिनु जिहवा भक्ता बढ़ जोगी तानु बिनु परस नयन बिनु देखा ग्रहाई घ्रान बिनु बास अशेखा अस सब भाति अलव किक करनी महिमाजास जाय नहीं भरनी कौन जानेगा और इतना ही नहीं एक इंद्रिये से सारा काम कर लेते हैं कान है हाँ कान है अब इसी से सुनेंगे इसी से देखेंगे इसी से सुंगेंगे इसी से रस लेंगे इसी से असपर्ष करेंगे इसी से सोचेंगे इसी से जानेंगे सब अलोकिक बातें इसलिए दो बिरोधी धर्मों के अधिश्ठान है भगवान अनोरणियान महतो महियान आत्मा गुहायाम नीतो से जन्तो तमक्रतु पश्यत बीत शोको धातु प्रसादान महिमान मीशम शुविताश्क्ण रोपनिसत तीसरे अध्यायका बीश्वा मंत्र वो अनो से अनो है यानी सबसे छोटे से छोटा है एटम अलोक्तोन प्रोटोन न्यूटोन से भी छोटा है क्योंकि अगर सबसे छोटा न होगा तो सबसे छोटे में प्रमिष्ट कैसे होगा, ज्याप्त कैसे होगा, ठीक, फिर महतो महियान सबसे बड़े से बड़ा है, बड़ा पहाड, उससे बड़ा समुद्र, उससे बड़ा आकाश, उससे बड़ा है वो, क्योंकि सारा संसार उसी में लीन होता है, तो सबसे बड़ा है, सबसे छोटा, सबसे बड़ा, निराकार भी, साकार भी, निर्गुन भी, सगुन भी, निर्विशेश भी, सबिशेश भी, करता भी, अकरता भी, कृपा करता भी, न्याय करता भी, राक्षसों का संघरता भी, यारी दो बिरोधी धर्म है उसमें तो इश्वरे ब्रह्मनिनो बिरुध्यते पदाश्रयत्वादु पचर्जते गुणई तो समझ में कैसे आएगा हम लोग तो एक साइड को मानने वाले हैं दोनों है वो यह हम संसार में देखते ही ने कैसे मानेंगे हम नहीं जान सकते राम देखि सुनी चरित तुम्हारे जडमो ही बुधो ही सुखारे नारद जी गए कृष्णावतार में पहुचे नंद के आंगन में उपर से आगे एक दिर से देखा किम्ब्रूमस्त्वाम् यशोदे कति-कति सुकृतक्षेत्र ब्रंदान पूर्भं नोशक्रो नस्वयं भूर् नचमदनर पूर जस्चलेभे प्रसादं तत्पूर्णम ब्रह्म भूमव बिलूठति बिलपत होगी इन दोनों में स्री कृष्णा और यशोदा में कोई एक जीवात्मा होगी कोई परमात्मा होगा एक क्योंकि मैंने तो परमात्मा का अवतार सुन करके आया हूँ मैं यहाँ यह सोदा चुप रही फिर कहते है नारज जी कि जिसकी गोद में जाने को जीव रोता है वो ब्रह्म होता है समस्त जीव दुखी है वो भगवान की गोद में जाने को रो रहा है तो इसका मतले भी यह हुआ कि यह सोदा ब्रह्म है और जो स्रीकृष्ण छोटे से है यह जीव है यह रो रहा है गोद में जाने को ब्रह्म कहरा जा खेलो ये सोधा ने कहा नहीं नहीं ऐसा नहीं है ये ही ब्रह्म है मैं तो जीव हूँ लेकिन ये सब प्राइबेट बात है लीला में मुझको भी इसने भुला दिया है कि मैं जानती हूँ ये ब्रह्म है मैं भी भूली हूँ बेटा मानती हूँ लाला मानती हूँ और ये भी भूला है कि मैं ब्रह्म हूँ ये दोनों को भुलाने वाला कौन उसका नाम योगमया भगवान की एक personal power है सबसे personal उसका नाम योगमया वो भगवान की भगवत्ता भुला देती है और जीव का जीवत भुला देता है दोनों अपने अपने सुरूप को भूल जाते हैं जैसा कि आप लोगों ने रामाण में पढ़ा होगा प्रभूतारूतार का पिडार पर राम नीचे बैठे हैं और हनुमान हो गयरा सब पेड़ के उपर बैठे हैं ना तो राम को होश है कि डाट ने क्या बत्तमीज यह नीचे बढ़ो अरे उनको पते ही नहीं कि मैं राम स्वामी हूँ और हनुमान जी वगयरा को भी यह होश नहीं है कि मैं दास हूँ यह पेड़ की डाल पर राम के खोपड़ी के उपर बैठा हूँ कि दोनों भूल जाते हैं तभी रस बनता है अगर यह न हो तो कि भगवान एक्टिन करते हैं भकतों के साथ तो भूलते थोड़े होंगे और एक्टिन करें तो कोन भकतों से प्यार करें ऐसा नहीं यह योग माया के कारण भगवान भगवत्ता भूलते हैं जीव जीवत भूलता है तत दोनों एक लेबिल पर आते हैं भगवान ने कहा गवरांग महापर्भू के शब्दों में कि देखो हमको अपने से बड़ा मत मानो तुम लोग मनुश्यों आपना के बाड़ माने आमार समहीन या तो हमको अपने से छोटा मानो जैसे ये शोदा मैया उखल में बांदेती है और या तो बराबर मानो बड़ा मानो गए तो प्यार नहीं कर सकोगे संसार में भी छोटा बड़े से प्यार करने में ड़ता है कैसे प्यार करेगा हो उसकी परसनेलिटी को जो सोचता है तो भयो पैदा होता है अरे कहां भगवान कहां हम तो भगवान ने कहा है सब तुम मत सोचो हम से हमारे प्रत तुमारा जो भाव है मा का मानो बाप का मानो भाई का मानो सखा का मानो पती का मानो यह संसारी भाव की तरे मानो जड़ा भी मत बीमारी लाओं खोपड़ी में कि ये भगवान है देखो संसार में भी कोई इस्त्री मैंने अपने कानों सुना है एक बार इलहाबाद में मैं आठ नौ जजों के यहां जाया करता था हाई कोर्ट में बिंदेबाचनी वगएरा उस समय थे रखवर दयाल वगएरा तो एक जड़ के हां से दूसरे के यहां गए ड्राइंग रूम में खड़े हुए तो हमने अंदर के कमरे से एक आवाज सुना बीबी पती से कह रही थी कुछ तुमको कभी अकल नहीं आएगी ओ ओ ओ और मैं जानता था उन्जत साहब के यहां बहुत बार गया था कि इसतरी मामूली पढ़ी लिखी है और पती से कह रही तुमको कभी अकल नहीं आएगी जो जिंदगी और मौत का फैसला करता है तो खैर मैं अंदर चला गया जहां दोनों लड़ रहे थे आए महराजी आए महराजी आए वो सब गोलमाल हो गया लेकिन हमने फिर उखाड़ा विशय को हमने कहा क्यों भाई मैं तो समझ रहाता है कि यह जस्टिस साहब ऐसा ऐसे मुकदने करते हैं बड़े-बड़े बीहर और तुम कहती हो इनको आकल नहीं है हमाराजी देखिया फिर उसके बाद भी वो इससे माना नहीं क्योंकि उसको बस इतना भाव है हमारे पती है तो जच्छे सच्छे सोते होंगे वहां कोर्ट के हमको उससे मतलब नहीं हमारी माम को ऐसे डाटती थी को कोई सुने तो प्रिचह है रगत गूरु इदा हुझा लाध है उनका वह इसवर्ज का चिंतन नहीं कर सकते हैं यकली नहीं कर सकते तो ढरad जाएंगे तो राम को को गभियोंको इंद्रि मनबुद्धी से परें दिव्य हैं वो प्रेरक है, सब प्रेर्ज है, वो प्रकाशक है, सब प्रकाश है, कोई भी गती ऐसी नहीं है, जिससे हम राम को जान सकें, फिर क्या करें, अब फिर चलो बेदों में, पहले अध्याय के, दूसरी बल्ली का, तेश्वा मंत्र, ये क्या कह रहा है, इस परमात्मा को, इस राम को, जो सब के अंदर बैठा है, कोई ब्यक्ति किसी साधना से नहीं जान सकता, करोड कल्प तप करें, कुछ भी करें, कर्म ज्ञान उपासना जो भी चाहे हो, इससे ये नहीं पकड में आएगा, फिर किसी ने भ्रवगोत प्राप्ति की ही नहीं, ये मतलब है, नहीं, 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 ऐसा नहीं, बेदाहमेतं पुरुखं महांतं, अनन्त जीवों ने राम्स की प्राम को प्राप्ति किया, ब्रह्म की प्राप्ति की, वो कैसे किया, ये में वैश ब्रिनुते तेन लभ्या, जिसको वो जना दें, जिस पर वो कृपा कर दें, वो उनको जान सकता है, पा सकता है, देख सकता है, अस्पर्ष कर सकता है, अच्छा अच्छा मुंड को पनिशद्विय कहता है नायम आत्मा प्रबचने न लभ्यों न मेधया न भहुदाशुरते न तीसरे मुंडक के दूसरे खंड का तीसरा मंत्र बेद का उद्घोष सुनली आपने अनोरणियान महतो महियान आत्मा गुहायाम निहतो से जन्तो तमक्रतो पश्चति बीचुशो को धातो प्रसादान भगवान की कृपा से उसको कोई जान सकता है तपप्रभावाद देवप्रसादाच्य श्वेताश्चतरोपनिशत छठमे अध्याय का एककैस्वा मंत्र भगवत कृपासे भगवान का ज्ञान होगा और गीता भी यह कहती है तमेव शरनंग अच्छो सर्वभावे नभारतो तत प्रसादात पराम शांतिम उसकी कृपासे पराशांति मिलेगी गीता काथा राध्याय समाप्त हो गया अर्जुन ने पूछा कच्चे दग्यान सम्मोह प्रनश्ट स्तेधन अंजय अज्ञान चला गया अर्जुन अर्जुन ने का हाँ हाँ नश्टो मोह इस्मृतिरे लब्धा त्वत्प्रसादान मयाच्युत आपकी कृपासे महराज अज्ञान गया अज्ञान आया अब मैं जुद्ध करूँगा तो भगवान के कृपासे ही भगवान का ज्ञान हो सकता है भगवान का दर्शन हो सकता है जो कुछ तुम चाहो भगवत सम्मंधी विशैं वो सब उनके कृपासे ही मिलेगा और आमेर से समझो मैंने बताया न अब भी धिहारी शंभू न चावन हारे तेवू न जान ही मरम तुम्हारा और तुम ही को जानन हारा उसी के नीचे लिखते हैं कि तुम्हरी कृपा तुम ही रगुनन्दन जानत भगत भगत उरचंदन न माया जाएगी बिना भगवान की कृपा के और न भगवत प्राप्ती होगी दोनों चीजें हल नहीं हो सकती बारी मते बरू हो इग्रित सिकता ते बरू तेल इंपोस्बिल पोस्बिल हो जाएगे लेकिन बिना भगवत कृपा के न माया जाएगी और न भगवत प्राप्ती होगी दीता में इतना स्पष्ट लिखा मामे वजे प्रपध्यन ते माया मेतां तरंति ते यह शब्द लिखा जो केवल मेरी ही शरण में आते हैं वेही माया से उत्तिर्ण हो सकते हैं भगवत प्राप्ती है यह शाम साएव भगवान दायये दनन्ता सरवात्मनाशृत पदो यदिनिर्भ्यलीकं ते दुस्तरा मतितरंति चदेव में मायां दूसरे असकंद के सात्मे अध्याय का बैलिस्वाश लोग जो मेरी शरण में आएगा बस उसी की माया निबृत्ति हो सकती है और कोई सुरत में उसी सरनागती को भक्ती कहते हैं द्यान दो सरनागती मैंने भक्ती कंप्लीट सरंडर मैंने भक्ती मन बुद्धी का समर्पन उसी को बेद कह रहा है यस्त्य देवे पराभक्तिर जथा देवे तथा गुरव तस्य इते कथिता ही अर्था प्रकाश्यंते महात्मना श्वेताश्यतरोपनिसत छठमे अध्यायका तेईस्वा मंत्र जैसी भक्ती भग्वान में हो वैसी भक्ती गुरू में हो अपून सरंडर सरनागती हो तब भग्वत प्राप्ति की आशा करो इबेद कह रहा है उपासते पुर्षम जेह यकामा श्टे शुक्रमेच दति बरतंति धीरा मुंड को पनिशत तीसरे मुंडक का दूसरे खंड का पहला मंत्र जो संसारी सब कामनाओं को छोड़ कर केवल भगवान की उपासना करता है राम की भक्ती करता है उसी की माया ने व्रित्ती हो सकती है और आमैन तो आप लोग जानते ही है हजार जेगे लिखा हुआ है जोग में सिध्धिया मिलती है इतने हलके हो जाओ कि फूक दे तो उड़ जाओ इतने भारी हो जाओ कि लाखों ब्यक्ती न उठा सकें दूसरे के अंता करन की बात नोट कर लो बड़ी बड़ी अलओकिक शक्तियां है सिध्धियों में अड़िमा लगिमा गड़िमा प्राकाम्या तमाम सिध्धियां है आठ लेकिन माया निवृत्ती नहीं होती उसकी माया निवृत्ती के लिए तो भक्ती ही करनी पड़ेगी सिद्धी से नहीं काम चलेगा योग ब्यर्थ, ज्यान ब्यर्थ, कर्म ब्यर्थ, तपस्या ब्यर्थ किसी की मुक्ती नहीं होगी साधक सिद्ध बिमुक्त उदासी, कभी कोभिज कृतग्य सन्यासी, योगी शूर सुतापस ज्ञानी, धर्म निरत पंडित बिज्ञानी, तराइन बिनुसेये मम स्वामी, राम नमामी, नमामी, नमामी. कोई हो ज्ञानी, बिज्ञानी, तपस्प्रिव, योगी, बिना स्री कृष्ण भक्ति किये, बिना राम भक्ति किये, कोई नहीं तर सकता. यह माया इतनी बल्वती है, कि शिव चतुरानन देखि डिराही, अपरजीव के ही लेखे माही. भगवान को कौन जानेगा? अब देखें, मैं गवारी भाषा में आप लोगों को बताता हूं, जब कभी कोई आप से पूछे, तो सीधे सीधे बता देना. भगवान को कौन देख सकता है? जवाब भगवान. भगवान का असपर्ष कौन पा सकता है? भगवान. भगवान के शब्द कौन सुन सकता है? भगवान. भगवान को कौन जान सकता है? भगवान. तो जीवने कैसे जाना भगवान ने अपनी आँख जीव में डाल दी शक्ति आँख वाली कान वाली कान में डाल दी नासिका वाली नासिका में डाल दी और बुद्धी वाली बुद्धी में डाल दी तो भगवान की शक्ति सब प्लस हो गई मिटीरियल में तो सब spiritual हो गए तब हमने भगवान को देखा सुना, सूंगा, रस लिया स्पर्ष किया, जाना एक साथ ऐसे नहीं जान सकते ऐसे तो कैसे जानेंगे वो भी समझ लीजिए राम खड़े हैं धनुष जग में हम लोग भी थे देखा बिदूशन प्रभू बिराट मय दीशा बहु मुख कर पदलो चन शीशा आश्चर है आप संसार में किसी को देखते हैं तो तीन बात हो सकती है या तो अच्छा लगे सुन्दर लगे और या तो खराब लगे देखा हटा लिया आँक और या तो कॉमन मेंन लगे हाँ धीग है बस लेकिन राम को देखने वाले एक कहता है इनके 18 सिर है और 24 पैर है दूसरा कहता है बेवकूब गिंती भी आती है 22 सिर है और 64 इसके पैर है तीसरा कहता है तुम दोनों अंधे हो हंके एक हजार सिर है 2000 पैर है ऐसा कैसा हो सकता है बैई ये कैसा शरीर है भगवान का अब दूसरा देख रहा है वो कहता है कि नहीं नहीं जिब दोई हाथ है दोई पैर है एक कही सिर है ये क्या भगवास कर रहे हैं आप लोगों का हरी भक्तन देखे दो उभ्राता इश्ट देव सम सब सुख दाता भक्त लोग देख रहे हैं उनको दिब दिष्टी पहले से मिल चुकी है वो कहते हैं नहीं नहीं ये तो ब्रह्म है योगिन परम तत्वमय भासा अंत शुद्ध सम सहज प्रकाशा अर्था सब लग लग धंग से देखे जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरती देखी तिन तैसी बहुत से लोग आप लोगों में से हैं जो कहते हैं भगवान को एक बार दिखा दीजे महराज जी पिर देखिये मैं कैसी भक्ती करता हूँ बड़े पावल हो जाओगे नास्तिक हो जाओगे मत देखो क्योंकि आलोग के कुरूप तो तुम देख नहीं सकते तुम देखोगे तो अपनी ही भावना के अनुसार देखोगे तो कहोगे ये तो इनसे तो अच्छा हमारा बेटा है इनको देखके हमको जितना सुख मिल लाए है उससे हजार गुना तो अपने बेटे को पती को अपने भावी को देखके हम सुखी होते हैं ए भगवान भगवान नहीं है क्योंकि आपको दृष्टी मिली नहीं वो भगवान का शरीर कैसा है ये हाडवास का नहीं है उचिदानंद माय देह तुम्हारी बिगत भिकार जान अधिकारी वो चिन्मय है उसके एक रोम में अनंत आनंद बह रहा है ऐसा शरीर है उनका सभी तो बड़े बड़े परमहंस जीवन मुक्त लोग देखते ही पागल हो जाते सनकादिक परमहंस भगवान को देखा और चिल्लापडे तस्त्यार विंद नयन स्यपदार विंद किन्जल कमिष्ट तुलसी मकरंद वायू अंतरगता स्वभिवरेण चकारते शाम संचोभ मक्षर जुषाम पिचित्त तन्व हे भगवान हे राम हे कृष्ण हमको नरक में बास दे दो यह सनकादिक परमहंस कौन है यह भगवान क्या उतार है और पैदा होते ही से परमहंस है सदा नंगे सारे संसार में और सारे देव लोग गो लोग में घूमते हैं कि क्या हो गया है अपने को नरक में बास मांग रहे हैं भगवान से हाँ लेकिन शर्त है उसमें मांग में एक सब सेक्षन भी है आपके चरणों में मेरी भक्ती बनी रहे ऐसा नरक दे दो हमें ब्रह्मानन्द नहीं चाहिए ग्यानियों वाला सनकादिक परमांच कह रहे हैं कि सोई सुख लवलेश बारिक जिन सपने हू लयो तेनहीं गणहीं खगेश ब्रह्म सुख ही सज्जन सुमति इनिवर्ति परायन परमहंस है सनकादिक वो कह रहे है कि राम के दर्शन का जो सुख है उसका लवलेश भी अगर किसी को मिल जाए तो वो निराकार ब्रह्म के आनंद को फेक देगा जैसा हमने फेका और प्रवित्ति परायन परमहंस है जनक उनको देख लो राम को देखा इनहीं बिलोकत आतिया नुरागा बरबस ब्रह्म सुख ही मन त्यागा जबर्दस्ति ब्रह्मा अनंद भाग गया सहाज बिराग रूप मन मोरा एक तो बैराग्य का चिंतन करना पड़ता है बुद्धी लगानी पड़ती है राम के मुखार बिंद से आँख हटती नहीं एक क्या हो गया मुझको मेरा मन तो मर चुका था ओ जनक परमहंस है एक हाथ इस्त्रियों पर एक हाथ आग में जल्ला है और अपने को ब्रह्म की स्थिती में किये हुए है इतनी उची अवस्था में रहने वाले का ये बुरा हाल हो जाए तो भक्ति के बिना भगवान कृपा नहीं करेंगे, जज्मेंट सुनो, भक्ति के बिना भगवान कृपा नहीं करेंगे, और बिना उनकी कृपा के न माया निवृत्ति होगी, न आनंद प्राप्ति होगी, न भगवान का दर्शन होगा, यानि आपका कोई भी एम उद्देश पूर्ण नहीं हो सकता इसलिए भक्ति करना है अब भक्ति किसे कहते हैं कैसे भक्ति करें प्रेक्टिकल वो काम की बाद अंत में बड़े सिध्धान्त के द्वारा परिक्षितने शुक्देयों से पूछा यच्छो तब्यम अथो जप्यम जदकरतब्यम द्रिभी प्रभो स्मरतब्यम भजनीयम वा बुरूह यदवा भिपर जयम पहले हसकंद के उन्नीसमे अध्याय का अर्थिस्वाश लोग परिक्षित कहते हैं महराज सीधे सीधे बता दीजिए हमको क्या करना है भक्ति के अंतरगत उत्तर दिया शुक्देव परमहन सुने तसमात भारत सरबात मा भगवानीश्वरो हरी शुरूत अब्या कीर्टितअब्यस्ट शमर अब्यस्ट चेच्छताभवयं तीन काम करो तीन भक्ति करो भक्ति तो पचीशों प्रकारकी है उन्नावधा भक्ति बहुत प्रक्ख्यात है श्रमण और कीरत नंब भिष्णोर रर्चन पादसेव नं अस्मरणं बंदनंद दा श्रवनम, सुनना, भगवान की बातें सुनना, उनकी कथा सुनना, उनका सिध्धान्त, उनकी फिलोस्फी सुनना, महापुरुष से, जैसे आप लोग सुन रहे हैं न, इसको सुनना कहते हैं। और कीर्तनम, भगवान के नाम को, गुण को, लीला को, गाना, कई आदमिये कठ्थे होके, को संकीर्तन, और तीसरा स्मरण, उनके रूप का ध्यान करना। फिर कहा, शुकदेवने, तस्मात सरबात मना राजन, भगवानी श्वरो हरी, श्रोत अभ्या कीर्तित अभ्यास्च, स्मरत अभ्यो भगवान मिर्नां। तीन भक्ति करना है वही, फिर प्रबुध्य ने कहा, श्रेमणम, कीर्तनम, ध्यानम, हरे, रद्भुद कर्मणा, तीन भक्ति करना है। और इन तीन में एक भक्ति वास्तविक भक्ति है, और दो उसकी हलपर हैं। में भक्ति क्या, स्मरण भक्ति। ब्रह्मा कहते हैं, भगवान ब्रह्मकार्ष्नेन त्रिदान्वीक्षमनीशया, तदध्यवस्त्यत कूटस्थो रतिरात्मन यतो भवेत भागवत। ब्रह्मा कहते हैं, दूसरे अस्तकंद के दूसरे अध्याय का 34 अश्लोग, ब्रह्मा कह रहे हैं, मैंने स्वयम तीन बार बेदों को मथा बुद्धी से, भगवान की दी हुई बुद्धी से, बेदों को मथा, और ये निश्कर्ष निकाला, क्या भगवान की भगती करना ही प्रत्यक जीव का करतब्य है। फिर आगे कहा, बेदव्यास ने, आलोड्य सर्ब शास्त्रानी विचार्ज चपुनअपुना, इदमेकं सुनिश्पन्नम्धेयो नारायनो हरी, सकंद पुरान। छहों सास्त्रों को मत करके, हमने ये निश्कर्ष निकाला है, भगवान का ध्यान करो, चिंतन करो, स्मरण करो, बस। इसलिए केवल एक भक्ति, स्मरण, क्यों? कीरतन नहीं है ठीक, कीरतन भी ठीक है, लेकिन केवल कीरतन ठीक नहीं है, वो तो फिजिकल ड्रिल हो गई, इंद्रियों का बरक हो गया, आपको भगवान की भक्ति करना है न, किसको करना है भक्ति? मन को, मनय यो मनुष्याणां कारणं बंध मोक्षयो नारद पुरान ब्रह्म बिंदू पनिशत चित्यमे वही संसारा तत्प्रयत्ने नशोधैत मैत्य यूपनिशत ये बंधन और मोक्ष का कारण मन है संसार में लगा है ये बंधन है भगवान में लगा दो बद मोक्ष है ध्यायतो विशयान पुनसब विशयेशु विशज्यते मामनुस्मरत चित्तम हैजेव प्रभिलियते मन का ही वर्क वर्क है हमारे संसार में भी मन का ही वर्क वर्क माना जाता है दोको तमाम जड़ बैठे हैं यह जानते हैं कि मनशा थी उसकी की नहीं ये निश्चे करो अगर उसकी मनशा थी खराब तो फिर उसने पाप किया दंड मिलना चाहिए मनशा नहीं थी एक आदमी अपना रिवालदर से गोली चला रहा है पेड़ के उपर यह समझ करके कि हम दराद सीखें निशाना मारना उसमें एक आदमी बैठा था मर गया तो वह क्या करें विचारा क्यों तुम पेड़ पर बैठे थी जी अजी ऐसे हम बैठे थे अच्छा लग रहा था त उसको दंड़ नहीं मिलेगा तो मंशा हो खराब तो अपराद है आप किसी के घर के बाहर ताला लगा है उसके अंदर आप देख रहे हैं रात को टार्च से पुलिस ने पकड़ा क्या कर रहे हो देख रहा हूं कहां का बना हुआ ताला है जी हां कहां का बना हुआ ताला है चलो, कुत्वाली, तुमारी मैंशा खराब है, हमारे संसार में भी देख लो, होली पर, पहली अप्राइल को, ससुराल में कैसी गालियां मिलती है, कोई बुरा नहीं मानता, न कोई मुकद्मा दायर करता है, क्योंकि मैंशा खराब नहीं है, मदाक है, पहली अप्राइल को, हमने यहां लोगों से कहा, कि सब लोग चलो मंदिर में, वहां कीर्टन होगा, हम भी आ रहे हैं, और हम नहीं गए, हमने कहा, सब लोग कहते हैं, कि आज के दिन, फूल बनाना चाहिए, और ये फूल को फूल बनाना, कोई सेंस नहीं रखता, ऐसे ही क्या कम फूल हैं हम लोग, लेकिन फिर भी लोग बनाते हैं, एक इंज्वाइमेंट के लिए, मनो बिनोध के लिए, तो एक भक्ती है, स्मरण, कीर्टन है, हेलपर है, अच्छा है, स्रमण है, वो भी आवश्च्रक है, अगर आप जानेंगे नहीं राम कौन है, जीव क्या है, ब्रह्म क्या है, माया क्या है, साधना कैसी करनी है, ये सही सही नहीं जानेंगे, तो क्या होगा, हमारे देश में, करोणों लोग, भगवान की भक्ती कर रहे हैं, बिचारे, लेकिन क्या कर रहे हैं, जानते ही नहीं, उनके गुरू, उनको समझाय नहीं, गुरू कोई ज्यान नहीं था, कोई रामायन की चौपाईयां पढ़ रहे हैं, कोई गीता के शलोग पढ़ रहे हैं, कोई और अपना ग्रंथ का अक्षर पढ़ रहे्ए अक्षर पढ़ने से क्या होगा अरे गीता में लिखा है Mamekam Saranam Raj भगवान कह रहे है अर्जुमसे मेरी सरन में आजा और हमने पढ़ा Mamekam Saranam Raj हम किसे कह रहें है सरण में जाना है practical खाली कहने से क्या होगा एक कोते को पढ़ा दिया part आएक कोते उस नली पर न बैठना फस जाएगा उसने रच लिया और नली पर बैठना फस जाएगा और फस गया ऐसा हमरारा ज्ञान क्या काम देगा इसलिए स्मरण भक्ति करना है मनेर स्मरण प्राण स्मरण प्राण है और बाकी भक्ति शरीर है शरीर में प्राण है तो शरीर की भी इंपॉर्टिंस है प्राण निकल गया अब वो शाव हो गया तुरंत निकालो घर से बाहर, जल्दी जलाओ 24 घंटे के अंदर, उसके इतना बैराग्य हो गया घर वालों को, तो अस्मरण करने से ही काम बनेगा, और एक बात और, कि कोई कामना नहीं करना है भगवान से, है, मोक्ष पर्यंत की कामना नहीं करना है। ये बहुत बड़ी बीमारी है हमारे देश में। इतने मंदरों में लोग घूंते हैं, ये बैश्णो देवी जा रहे हैं, ये अमुक हरमान जी के यहां, अमुक देवी जी के यहां, आजकल देवी के मंदरों में क्या भीड होती है इसमें 99.9% लोग सकाम हैं संसार मांगने जाते हैं हमारी बेटी के ब्या हो जाए हमारे लड़का नहीं है लड़का हो जाए हमारी सर्विस में हम सस्पेंड हो गए हैं सर्विस हो जाए फिर से यह कामना ले लेके जाते हैं और अगर बाई चांस, प्रारभ्ध के अनुसार, लड़का हो गया, बैष्णो देवी ने सुन लिया, ए तुम भी जाओ, मांगो लड़का, हो गया, नहीं मिला, हमको तो नहीं मिला, तो तुमने ठीक से मांगा नहोगा, अब वो लड़का बीमार हुआ, सीरियस, फिर गया बैष तुमने जवाब दे दिया, लोटके आया, वो मरा हुआ मिला, अगर आपने किसी देवी देवता को संसार दिलाने वाला माना, तो एक दिन नास्तिक भी बनोगे, क्योंकि तुम्हारी इच्छा पूरी हो गई, तो जय हो जय हो, इच्छा पूरी नहीं हुई, तो अबेकार बैराग्य हो जाएगा उससे, इसलिए संसार की कोई कामना न हो, निश्काम प्रेम, यानि हमको देने देने की भावना से प्रेम करना है भगवान से, लेने की भावना नहीं, अनंत जन्ब बीत गए, मांगते, मांगते, अरे हम क्यों मांगे भगवान से कुछ, हम उनके आपसे भीख नहीं मांगता, उसका तो अधिकार है, वो क्यों मांग और उनसे कोई, और फिर मांगने की अकल भी तो नहीं, क्या मांगेगा मनुष्य, एक बच्चे से कह दो, यह हीरा है, यह टाफी है, क्या लेगा? वो टाफी ले लेगा, क्या मालूम रीरे का क्या डाम है तो उसी प्रकार हम संसारी विशय भोग में मस्त रहने वाले हमको भगवान के यहां कि कोई सामान का पते ही नहीं अनुभव नहीं हम क्या मांगेंगे तो उन्हीं पछोड़ दो तुमको जो देना हो दो नरक दो स्वर्ग दो बैकुंट दो मृत्य लोग दो हम तुम्हारे सरंडर हैं सरंडागत हैं इसलिए हम बुद्धी नहीं लगाएंगे तो कोई कामना न करें और अनेक देवी देवताओं के चक्कर में न पड़ें नमबर दो अनन्य प्रेम केवल भगवान स्री कृष्ण राम कोई और उनका नाम उनका रूप उनका गुण उनक उनके संथ बस इतने में रहें स्वार्ग में तमाम देवी हैं तमाम देवताओं माया बद्ध हैं उनकी भक्ति करेंगे तो हम भी माया में आसक्त होकर 84 लाक में घूमेंगे यांति देवब्रता देवान गीता कहती है देवताओं की भक्ति करोगे तो उन्हीं को प्राप्त होगे और वो वहां से धकेल दिये जाएंगे पुंड़क्षिण होने पर फिर 84 लाथ में घूमोगे तो किसी की भक्ति नहीं करना है यथा तरोर मूल निशे चनेन त्रिप्यंति तत्सकंध भुजो पशाखा पेड़ की जड़ में पानी डालो तो उसके शाखा उपशाखा पत्र पुष्प फल सब में जल पहुँच अब पत्ते में पानी ढालोगे तो पेड़ सुख जाएगा हो है तुम यह देवी देवताओं के चकर में पड़े ओं यहां भी भागते हो वहां भी भागते क्यों भागते हो एक चीज निश्चे करो हमको राधा कृष्ण की भक्ति करना है और हम राधा कृष्ण को प्राप्त करने वाले इस महापुरुष में पूर्ण सरंडर करते हैं और उसकी बताई साधना करते हैं बस इसके आगे न सुनना है न पढ़ना है न सोचना है न जानन है न करना है तब भग्वत प्राप्ति होती है अन्य था जैसे आपने यहां पर चार फुट खोदा कंकड मिल गया आप ने जगे परिश्रम करके पचीश फुट खोद लेते तो पानी मिल जाता तो ऐसे ही हम लोग भी करते हैं कभी ऐसा किया कभी वैसा कि आपने अपने घरों में हम लोगों ने बजार लगा रखा है ये देवी ये देवता ये तमाम एक दो तीन चार दस पंद्रा ये का रूप ध्यान तो बैठता नहीं मन में ये तुम इतने सारे भगवान लगा रखे हैं ये काहे के लिए ये हमारे बाग के हैं ये बाग के बाग के दमाने के हैं तुम अपनी साधना को सोचो तुमको और क्या मतलब पड़ा है ये हमारे इंदर बीमारी है एक ब्रंदाब बिहारी निकुंज बिहारी स्रीकृष्ण के भक्त वो सामने देखा कि स्रीकृष्ण खड़े हैं दौड़े चपटने के लिए तो सामने जाड़ी एक आ गई उसी में बाल उलज गया आगे नहीं जा सके और समाधी खुल गई देखा अरे अच्छा उसी ने उलजाया है ठीक ह अब वही सुल जाएगा तो मैं सुल जूँगा ऐसे नहीं अपना हाथ नहीं लगाऊंगा उसको ऐसा देखने ने अच्छा लगता होगा इसलिए उलजाया है उसने एक दिन दो दिन तीन दिन चार दिन अब कब तक खड़ा रहे बिचारा बाबा बिना खाए पिये भगवा हार गए और बूड़े बन करके आये अरे बाबा जी आप कई दिन से खड़े हैं मैं देख रहा हूँ अपने हाथ से जटा सुल जाके आप बाहर नहीं आ सकते क्या इस जाड़ी से ए बुड़े पक मिया बीबी के मामले में बीच में नहीं पड़ते आउट जाओ यह हमारा मामला है हम दोनों निप्टेंगे तुम कौन होते हो अरे बाबा महीं हूँ ओ महीं हूँ जिसके लिए तुम ऐसे खड़े हो जा सीशे में सकल देख ले यह है आकरकार भगवान हार गए अपने रूप में आये प्रकट हुए तो देखकर विभोर हो गए बाबाजी लेकिन हुआ हम झूण डगा चूण है अब क्या जगड़ाएं ऐसा है बहुत है यह दो एक बतर्पने लुदह 10 अगर को यहो हाई hatırकर सृक्र्षृ करूंगा बाबा जीन सोचा अच्छी दावन लगी है ब्लेक मेल करो तो अनन्य का मतलब यह कि और कहीं हमारी अगर अधर श्रद्धा हुई तो इसका मतलब आपने इस दो में श्रद्धा में उतने परसेंट कमी है तो अपना अपना इस देओ अपना गुरु और अपनी साधना यह तीन चीज में अनन्य होना चाहिए और उससके आगे थीक है वह भी संग्राचार्ज भी ठीख हैं हम प्रमास में कहते होंगे अपने काम के नहीं हो हमारा जिस साधना से संबंद है उसको बढ़ाना है हमको इधर भी उधर भी उधर भी इनाचक नहीं करना है तो अनन्य भक्ति हो निश्काम भक्ति हो और अधा कृष्ण के प्रत ही भक्ति हो और हर समय हर जगे ये फीलिंग हो वो हमारे साथ है वो हमारे साथ है कहीं जाएए आफिस में काम कीजिए मेज के ऊपर श्याम सुंदर को बिठा दीजिए मन से फोटो अटो नहीं मन से महराज बैठो यहां मैं काम करता हूँ आधा गंटे में एक बार देख लिया बैठे हैं न हाँ बैठे हैं हमारे काम में गड़बड नहीं होगी ऐसा अभ्यास करते कुछ दुनों में आपको ऐसा अभ्यास हो जाएगा हर जगे हमेशा सरबत्र सरबदा यह रियलाइज करो जैसे अपने आपको रियलाइज करते हो जो मैं कल वहाँ था जो मैं कल मनगढ गया था जो मैं परसों इलावाद गया था वही मैं हूँ आएसे ही जैसे मैं को हम अनुभो करते हैं आएसे अपने बाप को भी करें वो हमारा बाप है पिता है वो हमारा पालक है मैं बालक हूँ उसका दोनों एक साथ फिलिम में आवे इसका अभ्यास हो जाए बात आदि भगवत प्राप्ति कर लिया आपने और आप शान्त रहेंगे कोई दुख भी आप परहा भी नहीं होगा वो अंदर बैटे हैं वो अंदर बैटे हैं और पाप करने जैसे आप चलेंगे हरे वो नोट कर लेंगे तो कृपा कैसे मिलेगी फिर हर समय आप सावधान रहें देखो आप सब लोग एक गंडे शरीर के लिए कितने सावधान रहते हैं कि कभी एक बार भी जिंदगी में आप नंगे होके रोड़ पर नहीं चलें एक बार भी कितने सावधान है गंडे शरीर को इतनी इंपॉर्टेंस है आपके खोपड़ी में आत्मा के लिए नहीं है उसमें आप भूज जाते हैं यह भूज जाते हैं कि वो नोट करता है हर समय जितनी देर पूजा वगेरा में आप बैठते होंगे मान लो ठीक ठीक करते होंगे उसके बाद भूल गए एक दम भूल गए हाँ और जहां भूले वहां अपराद होगा आपकी प्राइवेसी आपसे अपराद कराती है पती के खिलाब सोच रहे हैं बैठके पती के खिलाब सोच रही बीबी बैठके और क्या सोच रही है कुछ नहीं जूट बोल गया है इतना गड़बड करते हैं हम लोग अगर भगवान को हम फील करें हर समयन भोग करें मानें तो अपराद करते ही माथा ठंकेगा अरे वह हम संदर्स नोट कर लेंगे तब फिर जज्जमेंट उल्टा हो जाएगा इस प्रकार हर समय सावधान रहो और जो घंटे-दो घंटे समय मिले साधना करने का उसमें तमाम प्रपंच नहीं बस भगवान का रूप ध्यान करो नंबर एक फिर उसके बाद धीरे धीरे कीर्तन करो और रोकर उनको पुकारो उनका प्रेम उनका दर्शन मांगो रोकर यह इंद्रियों के बर्क से कुछ काम नहीं चलेगा यह तो 0 में गुणा है एक करोड से गुणा किया जीरो में जवाब आया जीरो तो अगर आपने मन का अटाइच्मेंट नहीं किया तो शास्त्र कहता है जहां मन का अटाइच्मेंट है वही फल मिलेगा जड़ भरत तरीके परमहंस जीवनमुक्त हिरिनी के बच्चे में आ सकती हो गई मरते समय हिरिनी को हिरदे से लगाके मरे मरने के बाद हिरन बने जीवन मुक्त का यहाल है तो माया बद्ध का क्या उसकी क्या गिंती है तो इस प्रकार सब साधनाओं से जुक्त होकर हम अन्तहकरन शुद्ध करें ए हमारा काम अंतहकरण शुद्ध होने के बाद गुरू सुरूप शक्ति देकर अंतहकरण को दिब्ब बना देगा सब इंद्रियां भी दिब्ब हो जाएंगी मन भी दिब्ब हो जाएगा तब दिब्ब भगवान का दर्शन असपर्ष आज मिलेगा तब माया निब्रित्ति होगी त्रवन त्रकर्म त्रदोष पंचकले सब समाप्त हो जाएंगे और सदा पश्यंत सूर यहा तद विष्णो परमंपदम बेद मंतर के अनुसार सदा भगवान के लोक में अनंत आनंद जुक्त हो कर रहेगा और अपसका लक्ष प्राप्त हो जाएगा शेश फिर कभी बोलिये ब्रंदा बन विहारी लाल की राखवेंद्र सरकार की